पत्याला हैंडीक्राफ्ट हैंड लूम सोसाइटी के माध्यम से हमने एक सोसाइटी गठित की और उसका हमने उदेश्य जो रखे अपलिफ्टमेंट और रूरल मोमेंज रिवाइवल आर्ट फुलकारी और फुलकारी को में हमने इसमें रखा और विकर सेक्शन की को शोशली और एकनॉमिकली उपर करें इसके बाद जब सुसाइटी बन गई तो नबाट बेंक वालों ने अपरोच किया महिला इस तरीके से पहले एक गाउं की चुड़ी उसके बाद दूसरे गाउं की उसके बाद महिलों ने हमें खुदी अपरोच करने शुरू कर दी मे जेल में भी जाके 25 लड़कियों को ट्रेनिंग प्रोग्राम दिया